DELTA ACADEMY में एक बार फिर स्वागत है आपका। सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। दोस्तों, आज की जो क्लास है हमारी वो संविधान की प्रस्तावना से संबंधित है, preamble of the constitution. प्रत्येक वर्ष कोई ना कोई क्वेश्चन इस वाले टॉपिक से ज़रूर मिलता है और आप लोग जैसे कि लक्ष्मीकांत या फिर और दूसरी बुक्स हैं उनको अच्छे से पढ़ लें ताकि जो हमारी भारतीय राज व्यवस्था से संबंध में जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उसे अच्छे से तैयार किया जा सके। दोस्तों, ये जो क्लास है ये भी आप लोगों को जो भारतीय संविधान की प्रस्तावना है उसको याद कराने में काफ़ी मददगार साबित हो सकती है। तो दोस्तों, चलते हैं टॉपिक पर और जानने की कोशिश करते हैं कि भारत की जो संविधान की प्रस्तावना है वो आखिर है क्या। दोस्तों, कई बार इसे कुछ लोग कहते हैं कि जो संविधान की प्रस्तावना है वह आत्मा है। कई बार इस पर डिस्कशन भी हुआ है कि भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है, जो preamble है, क्या वो भारत के संविधान का हिस्सा है या नहीं है, और इस पर काफ़ी सारे विवाद आए हैं। हम लोग उस पर शॉर्ट में एक चर्चा करेंगे। दोस्तों, आप लोगों को पता होगा कि जो संविधान की प्रस्तावना है वो संविधान बनने के बाद प्रस्तुत की गई थी संविधान सभा में, इसलिए ये कन्फ्यूज़न हमेशा रहता है। तो देखते हैं संविधान की जो प्रस्तावना है वो आखिर क्या है। आप देखेंगे इसे याद करने का अच्छा तरीका है, जैसे आप कोई इष्ट देवता के लिए मंत्र जाप करते हैं। मेरा अपना सुझाव है कि आप लोग इसे भी रोज़ याद करें और समझें कि जो भारत का संविधान है वो किन आदर्शों पर टिका हुआ है। और चूँकि हमारा जीवन आज पूर्ण रूप से ऐसी व्यवस्था के अंतर्गत है जो हमारे जीवन के हर पहलू में देखने को मिलती है या उसका अस्तित्व है, इसी वजह से समाज के रूप बदलने बदल गए हैं। पुराने समय में जहां हम सामूहिक जीवन जी रहे थे, वहीं आज शहरों में एक फ्लैट में अपनी ज़िंदगी भी जी रहे हैं। तो दोस्तों, ये जो परिवर्तन आया है, जो डिपेंडेंसी हमारी सामाजिक रूप से एक दूसरे से कम हुई है, उसके पीछे एक व्यवस्था है, राज व्यवस्था है, क्योंकि आपको सिक्योरिटी के लिए अब अपने जो परिवारजन थे, जो वंशज थे, उनके साथ रहने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो आप पुलिस कॉल कर सकते हैं और एक आप पावरफुली दूसरे लोगों के सामने प्रस्तुत हो सकते हैं। ये सब जो व्यवस्थाएँ हैं ये संविधान से मिली हैं और उसके कौन से आदर्श हैं, इसलिए ऐसी चीज़ों को हमें अगर रोज़ पढ़ना चाहिए या उसको याद करना चाहिए तो मुझे नहीं लगता कि यह कोई बेतुकी बात होगी। और आजकल चलन में आ भी गया है, कई शादियों में मैंने ये भी देखा है कि लोग अब जो बारात होती है उसमें गिफ्ट के बजाय लोगों को भारतीय संविधान की जो पोर्ट्रेट है, उसकी जो प्रेम्बल्स है, वो लोगों को भेंट कर रहे हैं। तो दोस्तों देखते हैं भारत के लोग, हम भारत के लोग, पहला स्टेटमेंट आप देखेंगे इसमें लिखा है हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए। भारत के जो लोग हैं वो ऐसी कामना कर रहे हैं कि जो भारत है वो कैसा होगा, एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न होगा, समाजवादी होगा, धर्मनिरपेक्ष होगा, लोकतांत्रिक गणराज्य होगा। जी हाँ दोस्तों, ऐसे भारत के लोग या उस समय पर जो संविधान के निर्माता थे, जो भारत के लोगों का प्रतिनिधित्व करते कर रहे थे, उन लोगों ने ऐसे हमारे देश की कल्पना की है। हम इन शब्दों पर चर्चा करेंगे। ये मैंने अंडरलाइन इसीलिए किए हैं कि भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है उसके मुख्य जो शब्द हैं वो प्रत्येक परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं और इसीलिए मैंने ये अंडरलाइन किए हैं। आप लोग भी उसे इसी तरीके से याद करेंगे कि जो भारत के लोग हैं वो भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न देश बनाने के लिए, साथ ही साथ अपने देश को हम समाजवाद की ओर ले जाने के लिए या उसको समाजवादी देश बनाने के लिए और सेकुलर कंट्री बनाने के लिए, मतलब धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए, साथ ही साथ इसके समस्त नागरिकों को, जो भारत के लोग हैं उनकी बात हो रही है, उनको सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक न्याय, यहाँ पर न्याय शब्द यूज़ किया गया है, ये फोकस करेंगे। तो संविधान की प्रस्तावना ने तीन प्रकार के न्यायों की बात की है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। इसे हम आगे भी चर्चा करेंगे। साथ ही साथ विचार, अभिव्यक्ति, धर्म, विश्वास और उपासना की क्या स्वतंत्रता, यहाँ स्वतंत्रता की बात की गई है। तो न्याय और स्वतंत्रता मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। स्वतंत्रताओं में विचार है, अभिव्यक्ति है, धर्म है, विश्वास है और उपासना है, इसकी स्वतंत्रता की बात कर रहे हैं। साथ ही साथ जो गरिमा है लोगों की, प्रतिष्ठा है और उनकी जो अवसर की क्षमता है, उनको प्राप्त कराने के लिए किसके द्वारा, संविधान के द्वारा, तथा व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र एवं एकता तथा अखंडता, एकता व अखंडता सुनिश्चित करने वाला बंधुत्व बढ़ाने के लिए, यहाँ पर ये बढ़ाना पढ़ना चाहिए हमें।
बढ़ाना, बंधुत्व बढ़ाने के लिए क्या कर रहे हैं? दृढ़ संकल्प ले रहे हैं। दृढ़ संकल्पित होकर अपनी संविधान सभा में 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को, इस दिन चूँकि संविधान लागू हुआ था तो ये उस दिन का स्टेटमेंट है, को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत करते हैं, अधिनियमित करते हैं और आत्मार्पित करते हैं। चूँकि संविधान जैसे बहुत से जो संविधान के जानकार हैं, विद्वान हैं, जैसे आइवर जेनिंग्स हैं, वो संविधान को या और भी बहुत सारे विद्वान हैं, संविधान को एक जीवित वस्तु की तरह देखते हैं, क्योंकि जैसे एक जीवित चीज़ विकास करती है और वह जीवन के हर पहलू में अपना जो उपस्थिति है वो दिखाती है, उसी तरीके से संविधान भी विकास करता है और इसमें भी कुछ जीवंत लक्षण दिखाई देते हैं। इसलिए यहाँ पर जो वर्ड यूज किया गया है आत्मा अर्पित करते हैं, मतलब संविधान में हमने एक आत्मा डाल दी है और आज से वो सजीव हो उठा है। तो एक बहुत बड़ी बात है कि संविधान को अंगीकृत करते हैं, साथ ही साथ उसको रेगुलेट भी करते हैं, अधिनियमित करते हैं और आत्मा अर्पित करते हैं। ये तीन वर्ड्स इसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। तो दोस्तों एक बार रिपीट करते हैं कि हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए और इसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, धर्म, विश्वास व उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की क्षमता प्राप्त करना कराने के लिए तथा व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता तथा अखंडता सुनिश्चित करने वाला बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्पित होकर अपनी इस संविधान सभा में आज 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। कुछ इसी तरीके से आप लोग इसे पढ़ेंगे। अब हम एक एक करके इसके जो शब्द हैं उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि जो संविधान है उसके मूल तत्व कौन-कौन से हैं, प्रस्तावना में मूल तत्व कौन-कौन से निहित हैं। तो पहला, इसमें संविधान का जो अधिकार का जो स्रोत है, अगर हम प्रस्तावना की बात करते हैं तो संविधान के जो अधिकार के स्रोत की बात है वो कौन है? भारत के लोगों से शक्ति ली गई है। संविधान में भारत के लोगों के द्वारा जो संविधान को शक्ति दी गई है वो भारत के लोगों के द्वारा है। अर्थात कई बार आपने भाषणों में सुना होगा कि हम भारत के लोग हैं और हाँ, कोई भी कानून जो है हमारे से ऊपर नहीं है, अर्थात कानून लोगों के लिए बनाया जाता है।
यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि लोग अधिक मजबूत हैं, वो अधिक शक्तिशाली हैं और उन्हीं की शक्ति से संविधान को शक्ति प्राप्त है। दोस्तों आगे देखते हैं संविधान के द्वारा प्रदान की गई जो भारत की प्रकृति है वो कैसी है। तो अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि भारत जो है वो कैसा है, संप्रभु है, समाजवादी है, धर्मनिरपेक्ष है, लोकतांत्रिक है और साथ साथ गणतांत्रिक वाला देश भी है। तो इस प्रकार से हमारे देश की ये प्रकृति है। संविधान की जो पहली लाइन है कि हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए, जो ये लाइन है वो संविधान की प्रकृति से संबंधित है। आगे देखते हैं संविधान के द्वारा जो स्थापित उद्देश्य है वो क्या है। तो आप लोग देख रहे होंगे कि पिछली बार पहले भी मैं चर्चा कर चुका हूँ कि जो संविधान के निर्माता थे या जो भारत के लोग हैं वो संविधान को जो उद्देश्य है उसका ये है कि सब लोग साथ साथ रहें और आपस में सब लोगों को रहने के लिए कुछ स्वतंत्रता स्थापित हो, उनमें भाईचारा हो और एक न्याय की व्यवस्था भी उनके अंतर्गत आए जिसे हम सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक रूप से जानते हैं। तो दोस्तों संविधान के द्वारा जो स्थापित उद्देश्य हैं वो न्याय, स्वतंत्रता, समता और बंधुत्व जो है वो संविधान का मुख्य उद्देश्य है। संविधान का जो अगला एक फीचर्स है वो है संविधान का अस्तित्व में आना, क्योंकि ये जिस दिन से आया था उसी दिन से बहुत सी धाराएँ या फिर जो एक नवनिर्मित जो संविधान था हमारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, उस दिन से भारत जनमानस में एक अलग प्रकार की जो शक्ति थी जिसे हम संविधान के रूप में देखते हैं वो लागू हुई। तो इसलिए ये भी एक मूल तत्व के रूप में समाहित किया हुआ है। दोस्तों आगे चलते हैं, जो मुख्य शब्द हैं संविधान में वो कौन-कौन से हैं। संप्रभुता, संप्रभुता का यहाँ पर जो अर्थ है वो इस रूप में लिया जाता है कि भारत ना तो अन्य देश पर निर्भर है और न ही कि यह किसी देश का डोमिनियन है। डोमिनियन जो होते हैं वो अधिराज्य होते हैं जो कॉलोनियन सिस्टम के अंतर्गत किसी एक शक्ति के द्वारा अधिग्रहित किए जाते हैं। तो जैसे आप लोग देखेंगे कि भारत को ब्रिटेन ने अधिग्रहित किया था और भारत उस समय पर ब्रिटेन का एक डोमिनियन स्टेट कहलाता था। तो भारत वर्तमान में संप्रभु है, अर्थात उसकी आंतरिक और बाह्य शक्तियों का वो खुद जिम्मेदार है, मालिक है और वो जो चाहता है अपने आंतरिक मामलों में और बाह्य मामलों में वो खुद करता है। दोस्तों आगे भारत एक समाजवाद पर आधारित देश है। समाजवाद 1976 के जो बयालीसवां संविधान संशोधन था से पहले भारत के संविधान में जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल थे उसके रूप में समाजवादी लक्षण मौजूद थे, इसलिए इसे बाद में जोड़ा गया। और यहाँ पर जो मोस्ट इम्पोर्टेंट बात है वो यह है कि जो भारतीय जो समाजवाद है वह लोकतांत्रिक समाजवाद है, न कि साम्यवादी समाजवाद। दोस्तों, इस प्रकार का जो साम्यवादी समाजवाद होता है वो राज्य पर आश्रित एक समाजवाद होता है, जिसमें उस उत्पादन और जो वितरण के साधन होते हैं उनको राष्ट्रीयकरण कर दिया जाता है और उसमें निजी संपत्ति का कोई अस्तित्व देखने को नहीं मिलता। लेकिन भारत में लोकतांत्रिक समाजवाद जो है वो मिश्रित अर्थव्यवस्था में आस्था रखता है, जहाँ पर सार्वजनिक और निजी क्षेत्र दोनों मिलकर आपस में कार्य करते हैं। तो इस रूप में भारत जो है एक लोकतांत्रिक समाजवाद स्थापित करने में सक्षम हुआ है, ना कि साम्यवादी समाजवाद। दोस्तों, अगला जो शब्द है वो धर्मनिरपेक्ष का है, अर्थात भारत जो है उसका कोई धर्म नहीं होगा। उससे पहले इसमें जो धर्मनिरपेक्ष शब्द है वो भी बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा जोड़ा गया। उससे पहले अगर हम बात करते हैं तो धर्मनिरपेक्ष शब्द का जो स्पष्ट रूप से हम उल्लेख देखते हैं तो वो पहले स्पष्ट रूप से देखने को नहीं मिलता है, ऐसा उच्चतम न्यायालय ने कहा था। और इसमें हम अगर धार्मिक स्वतंत्रताओं की बात करते हैं तो आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक जो हैं वो इसी टॉपिक से संबंधित हैं, धर्मनिरपेक्षता से संबंधित हैं, आप इसे भी देखेंगे। दोस्तों, भारत जो है एक लोकतांत्रिक देश है। लोकतांत्रिक मतलब एक ऐसा राज्य जो लोगों के द्वारा चलाया जाता है। जैसा कि पिछली कक्षा में हम लोग चर्चा कर चुके हैं कि जो लोकतंत्र होता है वो दो प्रकार का होता है, एक प्रत्यक्ष लोकतंत्र और दूसरा अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। भारत में अप्रत्यक्ष लोकतंत्र को अपनाया गया है। उसके पीछे मैंने कारण बताया था कि भारत की बहुत अधिक जनसंख्या है और इस प्रकार के अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में जो सरकार चलाई जाती है या जो शक्ति का प्रयोग किया जाता है वो प्रतिनिधियों द्वारा, जो जनता के द्वारा चुने जाते हैं, उसके द्वारा चलाया जाता है। विधायिका का कार्य और कार्यपालिका का कार्य वही चुने हुए लोग करते हैं और यह दो प्रकार का हो सकता है। जो प्रतिनिधात्मक लोकतंत्र है उसमें एक संसदीय व्यवस्था और दूसरी राष्ट्रपति या अध्यक्षीय व्यवस्था आती है। जबकि प्रत्यक्ष लोकतंत्र की अगर हम बात करते हैं तो इसमें रेफरेंडम जिसे परिपृच्छा या इनिशिएटिव जिसे प्रत्यावर्तन, सॉरी पहल या फिर जो प्रत्यावर्तन या फिर प्रत्याशी को वापस बुलाना जिसे रिकॉल कहते हैं, और साथ ही साथ प्लेबिसिविल जिसे जनमत संग्रह कहते हैं के रूप में देखने को मिलता है। तो इस प्रकार से चार जो मुख्य गुण हैं प्रत्यक्ष लोकतंत्र के वो हैं, जबकि अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में हम एक चुनी हुई सरकार की बात करते हैं। दोस्तों, साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं गणराज्य की, जिसे पिछली कक्षा में हम बात कर चुके हैं कि यह फ्रांस से लिया गया है, इसके अंतर्गत जो देश हैं, लोकतांत्रिक देश, वो राजशाही या गणतंत्र पर आधारित हैं और राजशाही व्यवस्था में जो राज्य का प्रमुख होता है वो उत्तराधिकार, जो उत्तराधिकारिता का जो गुण है, जिसमें हम वंश पर आधारित एक बात करते हैं, ब्रिटेन का या फिर दूसरे और देश हैं, भूटान है हमारे पास या फिर और दूसरे तरीके के, तो वो सब के सब जो हैं राजशाही लोकतांत्रिक व्यवस्था को अपनाते हैं। भारत जो है एक कैसा लोकतांत्रिक राज्य है? गणराज्य, गणराज्य के रूप में है। अर्थात यहाँ पर जो राजा होगा, जो मुखिया होगा देश का, वो उत्तराधिकार से संबंधित नहीं होगा, बल्कि जो जनप्रतिनिधि हैं चुने हुए जनता के, उनके द्वारा चुना जाएगा और भारत के लोगों के द्वारा, भारत के लोगों में से चुना जाएगा। अर्थात कोई भी जो योग्य व्यक्ति होता है वो राष्ट्रपति बनाया जा सकता है। दोस्तों, आगे चलते हैं। जो प्रस्तावना में न्याय की बात की गई है, प्रस्तावना में जो न्याय हैं वो कितने रूप के हैं? तो दोस्तों, तीन प्रकार के न्याय की बात की गई है, सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से और राजनीतिक रूप से। भारत जो है विविधताओं का देश है और इसी कारण इसमें अलग-अलग जो सिस्टम है समाज, सोसाइटी के, समाज के, वो देखने को मिलते हैं। इसी को आधार बना करके सामाजिक जो न्याय है उसकी बात की गई है कि सभी लोग बराबर हैं। इसी रूप में आर्थिक न्याय की बात की गई है तो सामंतीवादी जो व्यवस्थाएँ हैं या जो पूंजीवादी व्यवस्थाएँ हैं या फिर जो औपनिवेशिक व्यवस्थाएँ हैं, उन सब के कारण आर्थिक रूप से भी भारत में विषमताओं को जन्म मिला है और उसी को दूर करने के लिए भारत में एक आर्थिक न्याय की बात की है और सरकार अलग-अलग तरीके से एक आर्थिक न्याय को अंजाम दे रही है, जो बहुत से योजनाओं पर आधारित है। दोस्तों, भारत में राजनीतिक न्याय भी है। पुराने समय में जो सरकार को चुना जाता था वो केवल कुछ विशेष वर्ग के द्वारा या एक हैसियत वाले व्यक्ति के द्वारा ही वो चुनाव में भाग लेते थे, लेकिन भारत में अब व्यक्ति को महत्व दिया गया है और प्रत्येक व्यक्ति, चाहे वो कोई फ़कीर हो या फिर कोई राजा हो, दोनों का वोट राजनीतिक रूप से बराबर है। इसी व्यवस्था को हम राजनीतिक न्याय के रूप में जानते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, प्रस्तावना में जो उल्लिखित मुख्य शब्द हैं उनमें स्वतंत्रता की भी बात की गई थी और मैंने अभी स्वतंत्रता के बारे में बात की कि स्वतंत्रता किस रूप में होनी चाहिए और स्वतंत्रता होनी भी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। तो दोस्तों, कई बार देखने को मिलता है जब हम बात करते हैं मैग्ना कार्टा की, जो एक जगह है इंग्लैंड में, वहाँ पर लोग इकट्ठा हुए पहली बार 1215 ईस्वी में और उन्होंने राजा के खिलाफ या राज्य के खिलाफ कुछ अधिकारों की मांग की थी, राजा की मनमानी जो होती थी उस समय पर उसके खिलाफ। तो दोस्तों, ये फंडामेंटल राइट्स है स्वतंत्रता का। अगर यह नहीं मिलेगा तो लोगों का जो बौद्धिक विकास है, उनका जो आर्थिक विकास है, वो सब के सब बाधित होंगे किसी राज्य में और पॉलिसियाँ जो होंगी वो बायस बननी शुरू हो जाएंगी। इसी रूप में भारत में स्वतंत्रता की बात की गई है। तो भारत में किस प्रकार की स्वतंत्रताएं हैं इसको ध्यान में रखते हैं। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, राइट टू एक्सप्रेस या बोलने की या अपने आप को एक्सप्रेस करने की आज़ादी है। मैं चाहूँ तो जीन्स पहनूँ, ना चाहूँ तो ना पहनूँ, या और इस टाइप के बहुत सारे गुण हैं जिसमें आप देखते होंगे इसका दायरा लगातार बढ़ता जा रहा है। तो अभिव्यक्ति वाला आर्टिकल 19 के अंतर्गत आता है। विश्वास की बात है, मैं कौन से धर्म को मानता हूँ, मैं कौन से पंथ को मानता हूँ, ये सब मेरे अपनी स्वतंत्रता होनी चाहिए। इसी रूप में धर्म की स्वतंत्रता की बात की गई है, उपासना की स्वतंत्रता की बात कही है, उपासनाओं की कि किस तरीके से पूजा होगी, किस तरीके से नहीं, इन सब के बारे में। तो दोस्तों, ये भी स्वतंत्रता का हिस्सा है, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। तो हम लोग इस पर चर्चा कर सकते हैं आगे। अगर हम देखेंगे तो ये मौलिक अधिकार का हिस्सा है। स्वतंत्रता, समता और बंधुता जो है वो जो इस प्रकार के आदर्श हैं वो हमने फ्रांस की क्रांति से ली थी, जो सत्रह सौ उनासी से लेकर सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ। तो ये सब आदर्श वहाँ से आए। दोस्तों आगे चलते हैं। समता, इक्वलिटी, राइट टू इक्वलिटी आप लोगों ने सुना होगा और ये पहला मूल अधिकार है जो आर्टिकल 14 से लेकर 19 तक स्पष्ट रूप से देखने को मिलता है। आर्टिकल 14 में इक्वलिटी बिफोर लॉ है, अर्थात सभी के जो पक्ष के लोग हैं, जो नियम है हमारा संविधान का या लॉ जो बनते हैं वो सभी लोगों पर बराबर रूप से लागू होंगे। पुराने समय में देखा होगा या पौराणिक समय में भी ये देखने को मिलता है कि किसी एक वर्ग के द्वारा सेम अपराध के लिए अलग दंड की व्यवस्था रखी गई थी, जबकि संविधान आज़ाद होने पर अब एक प्रकार के ऑफेंस में एक ही प्रकार का दंड का प्रावधान किया गया है। तो दंड जो है या जो लॉ है वो इक्वल है हर व्यक्ति के लिए। आगे चलते हैं। आर्टिकल जो पंद्रह है उसमें जाति, धर्म, लिंग, जन्म स्थान या जो वंश है उन सब के आधार पर हम डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, उसको निषेध किया गया है। ये एक इक्वलिटी को जनरेट करता है। आगे लोक नियोजन के संबंध में आर्टिकल 16 है और ऐसी व्यवस्थाएँ जो हैं भारत के संविधान में देखने को मिल रही हैं जो प्रस्तावना से संबंधित भी है। अस्पृश्यता का अंत ये आर्टिकल 17 है और आर्टिकल 18 उपाधियों का अंत है। तो दोस्तों, भारत में समता को स्थापित किया गया है और बहुत हद तक सही भी हुआ है, लेकिन जनमानस के बीच में जब तक जातिगत भेदभाव रहेंगे, जब तक धार्मिक भेदभाव रहेंगे, उनमें आपस में संघर्ष होते रहेंगे। और मेरा व्यक्तिगत मानना ये है कि इस पृथ्वी पर एक व्यक्ति विशेष जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। पता नहीं कौन व्यक्ति कहाँ पर रहकर क्या बन जाए और उसका लाभ हमारे जीवन भर हम सबको मिलता रहे। दोस्तों, इसलिए किसी भी प्रकार का जो विभेद है आपस में उसे हमें ख़त्म करना चाहिए और राजनीतिक जो बातें हैं, जो भेदभाव को पैदा करके एक चुनावी लाभ लेने के लिए किया जाता है, उन सब चीज़ों से हमें दूर रहना चाहिए। तो यही हमारे संविधान का आदर्श भी है और कुछ हद तक किए भी गए हैं, लेकिन अब पुनः ऐसा कुछ देखने को मिल रहा है जिस पर थोड़ा सा आपत्ति की जा सकती है। तो दोस्तों, आप सब इक्वली रहें और लोगों का सम्मान करें, मेरी ऐसी कामना है। आगे चलते हैं। संविधान का जो महत्व है वो क्या है, आप लोग इस पर ध्यान भी देंगे कि संविधान के जो अनुच्छेद थे वो कौन-कौन से समय में इसमें क्या-क्या रखा गया। बंधुता की बात हो गई है, सब समता की बात हो गई है। अब हम बात करते हैं प्रस्तावना का आखिर महत्व क्या है। तो दोस्तों, प्रस्तावना जो है संविधान के एक हिस्से के रूप में, एक भाग के रूप में मानी गई है और इसके संबंध में कई बार ऐसे विचार आए कि भाई ये क्या हो सकता है क्या नहीं। तो प्रस्तावना में इस प्रकार के जो मूलभूत दर्शन हैं, जो नैतिक मूल्यों पर आधारित हैं और जिस जो हमारे संविधान के द्वारा स्थापित है, वो सब के सब प्रस्तावना में देखने को मिलते हैं। तो संविधान सभा में जो प्रारूप समिति के सदस्य थे के एम मुंशी, उन्होंने एक बात कही थी कि हमारी संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य का एक फल है, अर्थात संप्रभुता जो है वो लोकतांत्रिक गणराज्य को आगे बढ़ाएगी या उसको उसके रूप में हमें देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, जो संविधान का एक भाग है या नहीं है, इससे संबंधित बेरूबाड़ी संघ मामला आया था जो 1960 में था। उसमें हाई कोर्ट ने ये बताया कि भाई जो प्रस्तावना है वो क्या संविधान का भाग है या नहीं है। तो उसमें <coughs> सॉरी, प्रस्तावना को ये बताया कि ये प्रस्तावना जो है संविधान का भाग नहीं है। उसके बाद 1973 में केशवानंद भारती का एक मामला और आया और उसमें संविधान ने माना कि हाँ, संविधान जो है, प्रस्तावना जो है वो संविधान का हिस्सा है। इसी प्रकार से एक और 1995 में एलआईसी ऑफ इंडिया का मामला आया और उसमें पुनः ये माना गया कि जो संविधान है वो प्रस्तावना जो है वो संविधान का एक आंतरिक हिस्सा है। दोस्तों, इस बात से दो बातें स्पष्ट होती हैं कि प्रस्तावना ना तो विधायिका की शक्ति का स्रोत है और ना ही उसकी शक्तियों पर प्रतिबंध लगाने वाला है। यह एक गैर न्यायिक है, अर्थात इसकी व्यवस्थाओं को हम न्यायालय में चुनौती नहीं दे सकते हैं। तो इस बात को इम्पोर्टेंटली याद रखेंगे कि प्रस्तावना ना तो विधायिका की शक्ति का स्रोत है, अर्थात संसद को जो शक्ति प्राप्त है वो संविधान से है, ना कि प्रस्तावना से, और ना ही उसकी शक्तियों पर प्रतिबंध लगा सकता है। और आप चाहें तो प्रस्तावना के आधार पर कि जी प्रस्तावना में तो ये मूल छुपा हुआ है तो संसद ऐसे नहीं कर सकती, तो ऐसा हम बिल्कुल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि संविधान संसद जो है वो संविधान के उपबंधों के आधार पर चलाई जाती है। यह गैर न्यायिक है, अर्थात हम इसे इन्फोर्स नहीं करा सकते हैं, इसकी व्यवस्थाओं को न्यायालय में नहीं ले जा सकते कि संविधान की प्रस्तावना में तो ये था और संविधान में हमें ये तो नहीं मिल रहा है, तो इसलिए ये इस रूप में भी नहीं देखने को मिलती है। तो आप लोग इसको देखेंगे आगे। अगले टॉपिक पे चलते हैं। प्रस्तावना में हम संशोधन कर सकते हैं या नहीं कर सकते, यह भी एक विवाद का मुद्दा हमेशा बना रहा और इसमें हम लोगों ने देखा है कि जो केशवानंद भारती मामला आया था 1973 में और बेरूबाड़ी संघ मामला आया 1960 में, ठीक है, केशवानंद भारती मामला, एलआईसी ऑफ इंडिया का मामला, ठीक है, इन सब के अंतर्गत ये बात आई कि भाई ये क्या नाम, इसमें संविधान की जो भावना है वो की जा सकती है, संशोधन की या नहीं। तो केशवानंद भारती के मामले में यह बात उठकर आई कि जी संविधान की प्रस्तावना में तीन सौ अड़सठ के जरिए जो है वो संशोधन जो किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है। तो उसमें ये लिखा गया कि जो मूल तत्व हैं संविधान की, हम केशवानंद भारती के बारे में बात कर रहे हैं कि संविधान में जो मूल तत्व निहित हैं और वो प्रस्तावना में भी हैं, तो उनको हम नहीं हटा सकते हैं, बल्कि ऐसा संशोधन कर सकते हैं आर्टिकल 368 के तहत, जिसे हम संविधान संशोधन भाई बास भाई भाग बीस के अंतर्गत रखते हैं तो उसमें हम संशोधन केवल वो कर सकते हैं जो मूल ढांचे को, जो उसका ओरिजिनल स्ट्रक्चर है, उसको वो बढ़ाने का काम करे, ना कि घटाने का। तो इसी आधार पर बयालीसवें संविधान संशोधन में तीन नए शब्द जोड़े गए उन्नीस सौ छिहत्तर में, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है, आपसे कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के अंतर्गत प्रस्तावना में कौन से तीन नए शब्द जोड़े गए। समाजवादी है, धर्मनिरपेक्ष है और अखंडता है। तो इस रूप में संशोधन को वैध ठहराया जा सकता है क्योंकि यह संविधान के मूल ढांचे को और मजबूत करता है, ना कि उसको कम करता है। दोस्तों, आप लोगों को संविधान की प्रस्तावना स्पष्ट रूप से समझ आई होगी और मुझे आशा है कि यह सब आप लोगों के लिए लाभदायक सिद्ध होगा। आप अच्छे से मेहनत करते रहें और नई कक्षा तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।